बच्चों, आप इस वीडियो में पढ़ रहे हैं PN junction diode as rectifier, ठीक है? पीएन संधि डायोड दिष्टकारी के रूप में, ठीक है? अब सबसे पहली बात, दिष्टकारी क्या होता है? एक ऐसा डिवाइस जो एसी को डीसी में कन्वर्ट कर दे, ठीक है? मतलब प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में परिवर्तित कर दे, उस डिवाइस को, उस युक्ति को आप क्या बोलते हैं? दिष्टकारी। या एक ऐसा डिवाइस जो एसी को डीसी में कन्वर्ट कर दे, क्या कहलाएगा आपका? rectifier, ठीक है? ये दो टाइप से होते हैं, हाफ वेव rectifier और फुल वेव rectifier. तो यहाँ पे इस वीडियो में अपन दोनों rectifier डिस्कस कर रहे हैं, देखिएगा। हाफ वेव rectifier जिसको अर्ध तरंग दिष्टकारी भी कहा जाता है, ठीक है? अब इसमें सबसे पहले इसका प्रिंसिपल क्या है, आपने पढ़ चुके हैं कि डायोड यदि फॉरवर्ड बायस में होगा, अग्र अभिनीति में होगा, तो वो कंडक्टिंग स्टेट को शो करता है, मतलब वर्क करेगा, ठीक है? उसमें मैक्सिमम करंट फ्लो होता है। यदि वो रिवर्स बायस में होगा, पश्च अभिनीति में होगा, तो नॉन कंडक्टिंग स्टेट को शो करता है, इसका मीनिंग कि वो वर्क नहीं करेगा, ठीक है? रिवर्स बायस में, पश्च अभिनीति में। जब आप यहाँ पर प्राइमरी कॉइल से आप एसी सोर्स को कनेक्ट करते हैं, ठीक है, टी आपका ट्रांसफार्मर है और यहाँ पर सेकेंडरी कॉइल, ठीक है, तो एसी सोर्स से जब आप कनेक्ट कर रहे हैं तो प्राइमरी कॉइल में क्या होगा, करंट आएगा, ठीक है, करंट प्रोड्यूस होगा, तो उसके कारण सेकेंडरी कॉइल में भी क्या आने लगेगा, करंट प्रोड्यूस होने लगेगा। तो जब ए आपका पॉजिटिव टर्मिनल है, पॉजिटिव वोल्टेज है ए पर, किसके रिस्पेक्ट में, बी के रिस्पेक्ट में, क्योंकि आप में यहाँ पे आपने एसी सोर्स अप्लाई किया है, तो अपन फर्स्ट पॉजिटिव हाफ साइकिल की बात कर रहे हैं, प्रथम धनात्मक चक्र की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ए आपका क्या होगा, पॉजिटिव, और बी आपका क्या होगा, नेगेटिव। ए को मैं क्या दे रही हूँ, पॉजिटिव, और बी को मैं क्या दे रही हूँ, नेगेटिव, ठीक है। बी का में आएगा आपका नेगेटिव पोटेंशियल और ए आपका पॉजिटिव। जब ए आपका पॉजिटिव है तो डायोड का में आ गया। डायोड आपने पढ़ा है कि जब आपने पी को, पी और ये एन, जब पी आपका प्लस से कनेक्ट होता है तो डायोड आपका काय में रहेगा, अग्र अभिनीति फॉरवर्ड बायस में। जब डायोड आपका फॉरवर्ड बायस में है, इसका मीनिंग क्या है कि वो वर्क कर रहा है, मतलब एसी को डीसी में कन्वर्ट करके देगा। इसका मीनिंग क्या है कि आपको आउटपुट मिलेगा। तो फर्स्ट हाफ साइकिल में जब डायोड आपका क्या रहता है, फॉरवर्ड बायस में होगा, तब आपको आउटपुट मिलेगा, ठीक है। उसके बाद जब नेगेटिव हाफ़ साइकिल की बात करें अपन, ठीक है, तो ए आपका क्या हो जाएगी, ए है नेगेटिव पोटेंशियल और बी पर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव पोटेंशियल। उस कंडीशन में क्या हो जाएगा कि पी आपका किससे कनेक्ट हो गया, नेगेटिव से, मतलब डायोड आपका काय में आ गया बेटा, रिवर्स बायस में। रिवर्स बायस में आ गया तो वो क्या शो करेगा, नॉन कंडक्टिंग स्टेट, मतलब कि डायोड कुछ भी वर्क नहीं करेगा, एसी को डीसी में कन्वर्ट करके नहीं देगा, तो आपको आउटपुट नहीं मिलेगा, ठीक है। अब नेक्स्ट यदि पॉजिटिव हाफ़ साइकिल की बात करें अपन तो फिर से क्या हो जाएगा, ए आपका क्या आ गया, पॉजिटिव पोटेंशियल, ए पर क्या आ गया, पॉजिटिव पोटेंशियल, डायोड आपका काय में हो गया, डायोड आपका काय में आ गया, फॉरवर्ड बायस में। फॉरवर्ड बायस में मतलब एसी आपका, सॉरी डायोड आपका वर्क करेगा, है ना, कंडक्टिंग स्टेट को शो करेगा, मतलब एसी को वो डीसी में कन्वर्ट करके देगा, ठीक है। नेक्स्ट यदि अपन नेगेटिव हाफ़ साइकिल की बात करते हैं तो ए आपका क्या हो गया, नेगेटिव, और बी क्या हो जाएगा, पॉजिटिव। उस कंडीशन में डायोड फिर से काय में आ गया, रिवर्स बायस में, मतलब डायोड नॉन कंडक्टिंग स्टेट को शो करेगा, डायोड कुछ भी वर्क नहीं कर पाएगा, ठीक है, रिवर्स बायस में कुछ करंट फ्लो नहीं होगा, तो एसी को डीसी में कन्वर्ट करके नहीं देगा। इस तरह से यहाँ पे जो आउटपुट मिलता है, एसी को डीसी में कन्वर्ट किया जाता है, सिर्फ फोर्टी परसेंट, सिर्फ फोर्टी परसेंट एसी को ही हाफ वेव rectifier डीसी में कन्वर्ट करके देगा। क्योंकि ये कंटिन्यूस वेव नहीं बन रही है, फर्स्ट टाइम आपको आउटपुट मिल रहा है, सेकंड टाइम नहीं मिल रहा है, थर्ड टाइम मिल रहा है, फोर्थ टाइम नहीं मिल रहा है, तो इसको क्या बोला गया है, हाफ वेव rectifier, ठीक है। और जब आप डायग्राम बनाएँ तो उसको नामांकित भी करें, लेवलिंग डायग्राम बनाएँ कि एसी आपका अल्टरनेटिंग करंट सोर्स है, पी आपका प्राइमरी कॉइल प्राथमिक कुंडली है, एस आपका सेकेंडरी कॉइल है, द्वितीय कुंडली है, टी आपका ट्रांसफार्मर अपचायी ट्रांसफार्मर है, आर एल आपका लोड रेजिस्टेंस है, ठीक है, लोड प्रतिरोध। अब जैसे आपका हाफ वेव है उसी के जैसा आपका फुल वेव है, ठीक है। सिर्फ डिफरेंस क्या है कि जहाँ पे यहाँ पे एक डायोड का यूज़ किया है तो फुल वेव में आपने दोनों डायोड का यूज़ किया है, ठीक है। प्रोसेस वही रहेगी आपकी। जब आप प्राइमरी कॉइल में आप करंट फ्लो करवाते हैं, एसी सोर्स से कनेक्ट है, तो सेकेंडरी कॉइल में भी क्या होगा, करंट फ्लो होगा। तो पॉजिटिव हाफ साइकिल में ए आपका क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, और वी आपका क्या हो जाएगा, नेगेटिव। अब यदि ए पॉजिटिव है तो ये आपका पी और ये एन। पी किससे कनेक्ट हो गया, पॉजिटिव से। मतलब डायोड काय में आ गया? फॉरवर्ड वाइज में, अग्र अभिनति में। डायोड यदि फॉरवर्ड वाइज में, अग्र अभिनति में तो क्या करेगा? एसी को डीसी में कन्वर्ट करके देगा। लेकिन उसी टाइम पर D2 diode क्या है? इसका जो P है वो किससे कनेक्ट है? नेगेटिव से। मतलब ये वाला जो डायोड है वो आपका काय में है? रिवर्स बायस में। तो ये D2 work करके नहीं देगा। नेक्स्ट यदि नेगेटिव हाफ़ साइकिल की बात करूँ मैं तो ए मेरा क्या हो जाएगा? नेगेटिव और बी क्या हो जाएगा? पॉजिटिव। तो डायोड काय में आ गया आपका? रिवर्स बायस में। डायोड रिवर्स बायस में आ गया तो D1 तो काम नहीं करेगा, लेकिन उसी टाइम पर क्या होगा? बी आपका क्या है? पॉजिटिव पोटेंशियल है, बी को आपने पॉजिटिव पोटेंशियल दिया है, तो D2 काय में आ गया? फॉरवर्ड में। तो आउटपुट मिलेगा, लेकिन किसके थ्रू मिलेगा? D1 नहीं वर्क करेगा क्योंकि ये रिवर्स बायस में, लेकिन D2 आपका क्या है? फॉरवर्ड बायस में, इसलिए आउटपुट जो मिलेगा वो D2 के थ्रू मिलेगा। तो फर्स्ट आउटपुट आपको D1 से मिलता है, सेकेंड आउटपुट आपको D2 से मिल रहा है। अब यदि इस पॉजिटिव हाफ़ साइकिल की बात करूँ तो फिर से ए काय में आ गया पॉजिटिव, तो आपका डायोड काय में हो गया? फॉरवर्ड वाइज में। डायोड फॉरवर्ड वाइज में हो गया तो एसी को डीसी में कन्वर्ट करके देगा, ठीक है, मतलब आउटपुट आपको मिलेगा। किसके थ्रू मिल रहा है? D1 diode के थ्रू मिल रहा है, ठीक है। और जब यदि मैं नेगेटिव हाफ़ साइकिल की बात करूँ तो ए मेरा नेगेटिव हो गया, बी मेरा पॉजिटिव हो गया, तो D1 तो आपका काय में आ गया? रिवर्स वाइज में, लेकिन D2 काय में हो गया? फॉरवर्ड वाइज में। इस कंडीशन में आपको आउटपुट मिलेगा, लेकिन किसके थ्रू मिलेगा? D2 के। आ रही बात समझ में? मतलब हर कंडीशन में आपको आउटपुट मिल रहा है, लेकिन एक बार D1 के थ्रू मिल रहा है, एक बार D2 के, फिर D1 के, फिर D2 के। इस तरह से फुल वेव rectifier एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है, लेकिन 80 परसेंट को, ठीक है, 80 परसेंट ए सी डी सी में कन्वर्ट होता है। तो आपको डायग्राम बनाना है, उसकी लेबलिंग दीजिएगा, ठीक है, उसका आउटपुट डायग्राम आएगा और इसकी वर्किंग आएगी, ठीक है, और rectifier का डेफिनेशन, ठीक, इतना आपको इस पर नोट्स प्रिपेयर करिएगा।